हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुसके में हम उपचार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें पुरानी ज़ाडू कब किस दिन और कहां फेक हैं घर में रखी ज़ाडू धंधानी और सुक शांती का प्रतिक होती है माना जाता है कि यदि आप अपने घर में ज़ाडू सही डंग से रखते हैं और किसी शुब दिन उसे खरीद कर घर लाते हैं तो देवी लक्षमी जी की क्रपा हमेशा आपर बनी रहती है और आपका घर हमेशा ही धंधाने से भरा रहता है क्योंकि शास्त्रों में जाडू को देवी लक्षमी जी का ही प्रतिक माना जाता है इसलिए जाडू का सही डंग से प्रयोग बहुत ही जरूरी बताया गया है आज हम आपको जाडू से जुड़ी वो सभी बाते बताने जा रहे हैं जिनका जानना आपके लिए और आपके घर के लिए बेहत जरूरी है जाडू किस दिन और कहा फेक हैं जोतिश और शास्टों में ये माना गया है कि घर की पुरानी जाडू को आपको शनिवार, अमावस्या, होलिका देहन के बाद या ग्रहन के बाद अपने घर से निकाल देना चाहिए साथ ही जाडू को हमेशा ऐसी जगह फेकना चाहिए जहां कोई अन्य व्यक्ति उसके उपर पैर ना रख सके यदि आप इनमैसी किसी भी दिन पुरानी या तूटी हुई जाडू को घर से बाहर निकालते हैं तो ऐसा माना जाता है कि घर में व्यापते दरिद्रता और नकारात्मक शक्तियां भी उस जाडू के साथ ही आपके घर से दूर चली जाती है और घर में सकारात्मकता का वास होता है घर से जाडू किस दिन ना फेके जाडू को मालक्षमी जी का प्रतीक माना जाता है जिससे हम घर की अलक्षमी या दरिदर्धा को घर से दूर करते हैं इसलिए ऐसा माना जाता है कि जिनके घरों में साफ सफाई रहती है वहां का बातावरन positive energy से भरा होता है इसलिए हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी अपने घर से जाड़ू को एकादशी, गुरुवार, शुक्रवार और लक्ष्मी पूजन के किसी भी दिन घर से बाहर नहीं फेकना चाहिए क्योंकि यदि आप इनमें से किसी भी दिन जाड़ू को अपने घर से निकालते हैं तो माता लक्ष्मी जी भी घर से चली जाती हैं और घर में नकारात्मक शक्तियों का वास होने लगता है जाड़ू का अपमान ना करें शास्रों में ये बात भी बताई गई है कि जिस घर में जाड़ू का अपमान होता है उस घर में कभी भी देवी लक्ष्मी जी की कुपा नहीं बरसती इसलिए सदय विजबात का ध्यान रखें कि जाड़ू को कभी भी भूल कर भी पैर नहीं लगाएं और ना ही उसे लांग हैं शास्रों में जाड़ू का इतना बड़ा महत्व है कि शीतलता प्रदान करने वाली माता शीतला भी अपने हाथों में जाड़ू लिये रहती हैं इसलिए कोशिश करें कि जाड़ू का कभी भी अपमान ना होने दें तूटी या विक्री जाड़ू को घर में ना रखें तो उसे तुरंत किसी शुब दिन पर बदल देना चाहिए। माना जाता है कि तूटी हुई जाडू के नकारात्म प्रभाव से घर में परिशानिया बढ़ने लगती हैं और घर में दरिद्रता का वास होने लगता है। आप जानते हैं सबसे ज़रूरी बात कि नई जाडू कब खरीदें घर के लिए नई जाडू खरीदने का दिन बेहद माईने रखता है। इसलिए ये ध्यान रखें कि नई जाडू कृष्ण पक्स में खरीदना शुब होता है। जबकि शुक्ल पक्स में खरीदी गई जाडू दुर्भाग्य का कारण बनती है। मंगलवार, शनिवार, रविबार और अमावस्या का दिन जाडू खरीदने के लिए सबसे शुब होता है। उपचान उसकी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूले